आप सभी को नमस्कार। हाल ही में बॉयकॉट चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को लेकर एक लहर दिख रही है और इस लहर में बड़े बड़े विद्वान जैसे sonam wangchuk लोग खुलकर बोल रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसी ना जाने कितनी लहर आज तक इंडिया में चलती आई है। एनएसजी न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में जब चाइना ने इंडिया की एंट्री पर रोक लगाई थी तब, उरी अटैक में जब चाइना ने पाकिस्तान का साथ दिया था तब, 2017 में डोकलाम विवाद तब, ऐसे ना जाने कितने ही मौक़ों के बाद हमें होश आता है कि अब हमें बाइकआउट करना है चाइनीज़ प्रोडक्ट्स का। लेकिन ये होश ज़्यादा देर तक नहीं टिकता। थोड़े दिनों तो हम बाइकआउट करेंगे चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को, लेकिन उसके बाद हम फिर से चाइनीज़ प्रोडक्ट्स खरीदना शुरू कर देते हैं। हम इस मुहिम को उसके मकसद तक नहीं ले जा पाते, और ऐसा इसलिए क्योंकि बिना चाइनीज़ प्रोडक्ट्स के हम रहना ही नहीं चाहते। आप जिस कमरे में बैठकर ये वीडियो देख रहे हैं उस कमरे में लगभग 50 से 70% सामान made in china का होगा। आप जिस फ़ोन में वीडियो देख रहे हैं मोस्टली वो फ़ोन made in china का होगा, और आपने जो कपड़े पहने हैं हो सकता है वो भी made in china के हो। यही नहीं, आप अपनी डेली लाइफ में जो ऐप यूज़ करते हैं, PUBG, TikTok, Zoom, SHAREit, UC browser, ये सब ऐप made in china है। तो ऐसे में आप बात करते हैं कि हमें चाइनीज़ प्रोडक्ट को बाइकआउट कर देना चाहिए, और क्यों ना यूज़ करें। चाइनीज़ प्रोडक्ट हमारे प्रोडक्ट से सस्ते हैं और हर कोई सोनी या आईफोन अफोर्ड नहीं कर सकता। उसके पास चॉइसेस बचती है Xiaomi, Realme, Vivo, Oppo जैसे स्मार्टफोन्स की। और शायद इसीलिए 2018 के इस चार्ट को देखकर आप समझ सकते हैं कि कैसे चाइना ने इंडियन स्मार्टफोन मार्केट पर रूल किया है। इंडिया सबसे ज़्यादा इंपोर्ट अगर कहीं से करता है तो वो है चाइना। 2018-19 में इंडिया ने चाइना से 70.39 बिलियन डॉलर्स का इंपोर्ट किया था, क्योंकि चाइना हमें सस्ते दामों पर सामान देता है और यही सामान अगर हम दूसरी कंट्रीज से खरीदे खरीदते हैं तो हमें ज़्यादा पे करना पड़ता है। अगर गवर्नमेंट को ज़्यादा, अगर ट्रेडर्स को ज़्यादा पे करना पड़ेगा तो एज अ कंज्यूमर हमें भी ज़्यादा पे करना पड़ेगा। वहीं इस कोविड नाइन्टीन में 90% ए पी आई चाइना से इंपोर्ट की गई थी इंडिया में एंटीबॉडीज़ बनाने के लिए, और कई सारी चाइनीज़ कंपनीज़ ने इंडिया में इन्वेस्ट किया है मेक इन इंडिया के तहत। अगर हम बॉयकॉट करेंगे चाइनीज़ प्रोडक्ट को तो चाइनीज़ गवर्नमेंट इन कंपनीज़ को बंद करवा सकती है इंडिया में, जिससे इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट होगी। और वहीं हमारी कई नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स चाइना से आने वाली रिवर पर वाटर के लिए डिपेंड करती है, और अगर हम चाइना के खिलाफ कोई मूवमेंट चलाएंगे boycott china प्रोडक्ट को लेकर अपने इंडिया में, तो चाइनीज़ गवर्नमेंट इस रिवर को भी रोक सकती है। और जो देश अपनी बाउंड्रीज बढ़ाने पर बिलीव करता हो उस देश के लिए नामुमकिन नहीं है। हाल ही में चाइना ने मेकांग रिवर का फ्लो कम कर दिया था थाईलैंड, वियतनाम जैसी कंट्रीज़ के लिए, और चाइनीज़ प्रोडक्ट यूज़ करना इंडिया में अब एक फैशन बन गया, एक ट्रेंड बन गया, या यूँ कहूँ एक स्टेटस बन गया। दिवालियों पर हम लोग दिए नहीं जलाते, हम लोग जलाते हैं made in China lamps, made in China lights, made in China candles, और वहीं भगवान भी अब चाइना से ही आते हैं। तो ऐसे में आप कैसे बॉयकॉट चाइनीज़ प्रोडक्ट सक्सेसफुल होगा, इसके ऊपर मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा, जिसमें मैं बताऊंगा कि कैसे हम इस मूवमेंट को सक्सेसफुल बना सकते हैं। उसके लिए आप वेट कीजिए मेरी नेक्स्ट वीडियो का। और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही news related educational videos in future पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार, जय हिंद।